नमस्कार दोस्तों, HAPPY STUDY ZONE में आपका स्वागत है और आज हम देखने वाले हैं रैपिड फास्ट रिवीजन झारखंड के नृत्य का। तो काफ़ी शानदार और ज़बरदस्त सेशन रहने वाला है। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ। पहला क्वेश्चन है, छऊ नृत्य की शुरुआत इनमें से किस स्थान से हुई थी? आंसर है सरायकेला से। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, छऊ नृत्य के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन वन है, छऊ नृत्य का आरंभ झारखंड के सरायकेला खरसावां में हुआ था, बाद में इसका विस्तार उड़ीसा तथा पश्चिम बंगाल में हुआ। दूसरा ऑप्शन है, इस नृत्य के प्रदर्शन में गुरु की उपस्थिति अनिवार्य होती है। तीसरा ऑप्शन है, इस नृत्य के तीन शैलियाँ प्रचलित हैं। इस नृत्य में मुखौटा पहनकर पात्रों द्वारा पौराणिक कथाओं का मंचन किया जाता है। बताना है कि इनमें से कौन सा कथन सत्य है। तो चारों को चारों कथन सत्य हैं, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, छऊ नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? पहला ऑप्शन है यह पुरुष प्रधान नृत्य है। दूसरा ऑप्शन है राज्य के खूंटी जिले में इसकी एक विशेष शैली का विकास हुआ है जिसे सिंगुआ छऊ कहा जाता है। सी ऑप्शन है वर्ष 2010 में इस नृत्य को यूनेस्को द्वारा विरासत नृत्य में शामिल किया गया था और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उपरोक्त सभी सही है, डी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, विदेश में पहली बार छऊ नृत्य का प्रदर्शन कब किया गया था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1938 में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, इनमें से किसने सबसे पहली बार छऊ नृत्य का विदेश में प्रदर्शन किया था? आंसर हो जाएगा सुधेंद्र नारायण सिंह ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, छऊ नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इस नृत्य में केवल भावों की अभिव्यक्ति होती है, कथानक नहीं होता। ये गलत है। सही क्या है? इस नृत्य में प्रयुक्त हाथीवीर रस को प्रतिबिंबित करता है, ये सही है। इस नृत्य में प्रयुक्त कालीभंग श्रृंगार रस को प्रतिबिंबित करता है। ए और बी सही है, सी गलत है। C option is correct one. Next question number seven, Jharkhand के किस नृत्य को नीर सुस्को भी कहा जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जदूर को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, जदूर नृत्य के बारे में कौन सा कथन असत्य है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि यह नृत्य केवल स्त्रियों द्वारा किया जाता है, ये असत्य है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, जदूर नृत्य के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला ऑप्शन है, इस नृत्य में लय ताल तथा राग के अनुरूप महिलाएं नृत्य करती हैं। ऑप्शन दो है, इस नृत्य में महिलाएं वृत्ताकार पथ पर दौड़ते हुए नृत्य करती हैं। उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है यह बताना है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, पाइका नृत्य के दौरान इनमें से किसका प्रयोग अनिवार्य होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कलगी का। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, पाइका नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? आंसर हो जाएगा option number A B C तीनों, यानी कि एक मार्शल नृत्य है, यह एक गीत रहित नृत्य है। इस नृत्य का प्रदर्शन केवल पुरुषों द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी कथन सत्य है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, पाइका नृत्य प्रचलित है। सही आंसर हो जाएगा सदानों में और आदिवासियों दोनों में, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, पाक पाइका नृत्य झारखंड के किस जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित है? मुंडा जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित है। पाइका नृत्य के बारे में कौन सा कथन सत्य है ये बताना है। तो ऑप्शन ए बी सी तीनों सही है, यानी कि इस नृत्य का मंचन रूस में आयोजित भारत महोत्सव में किया जा चुका है। रूस के भारत महोत्सव में इस नृत्य का प्रदर्शन डॉक्टर रामदयाल मुंडा के नेतृत्व में किया गया था। यह नृत्य पाँच, सात और नौ व्यक्तियों के जोड़े में किया जाता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी कथन सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, जतरा नृत्य इनमें से किस जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित है? आंसर है उरांव जनजाति में। जतरा नृत्य के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए है इस नृत्य के दौरान पुरुष और स्त्री एक दूसरे के साथ हाथ पकड़कर नृत्य करते हैं। इस नृत्य का प्रदर्शन वृत्ताकार या अर्धवृत्ताकार घेरा बनाकर किया जाता है। दोनों सही है, option number C. Next question number twenty three, नचनी नृत्य के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए और बी दोनों सही है, यानी कि यह नृत्य स्त्री और पुरुष कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर विशेष रूप से करते हैं। इस नृत्य में स्त्री नाचनी और पुरुष रसिक के रूप में होते हैं, ये भी सही है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उपरोक्त दोनों कथन सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, नटुआ नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? सही आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों सही सत्य है, यानी कि यह एक पुरुष प्रधान नृत्य है। इसमें पुरुषों द्वारा स्त्री का वेश धारण करके नृत्य किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उपरोक्त दोनों कथन सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, इनमें से प्रचलित अग्नि नृत्य के बारे में कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए है यह एक धार्मिक नृत्य है, इस नृत्य द्वारा शील की पूजा की जाती है। इस नृत्य का प्रदर्शन मुंडा या वीप पूजा के अवसर पर किया जाता है। ट्वेंटी फाइव का सही आंसर हो जाएगा एक दो तीन तीनों सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, झूम नृत्य का प्रदर्शन मुख्यतः किया जाता है, कब किया जाता है? आंसर हो जाएगा फसल कटाई के अवसर पर, ऑप्शन नंबर बी। झूम नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है ये बताना है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए बी सी तीनों सत्य है, यानी कि यह स्त्री प्रधान नृत्य है। इस नृत्य का प्रदर्शन फसल की कटाई के अतिरिक्त विवाह तथा अन्य अवसरों पर भी किया जाता है और यह नृत्य घेरा बनाकर समूह में किया जाता है। उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं, ऑप्शन नंबर डी। 28 नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन सा झूमर नृत्य का प्रकार नहीं है? 28 का आंसर हो जाएगा लाल झूमर प्रकार नहीं है, यानी कि करिया झूमर, उधवा नृत्य और रसकीरा नृत्य, ये सारे के सारे प्रकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29 है, इनमें से कौन सा झूमर नृत्य का प्रकार है? इसका आंसर हो जाएगा option number A B C तीनों, यानी कि पहले सांझी नृत्य, अद्वितीय नृत्य और भिनसरिया नृत्य, ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी, झूमर नृत्य के विभिन्न प्रकार व उनकी विशेषताओं के संबंध में निम्नलिखित पर विशेषताओं के साथ मिलान करना है। थर्टी का आंसर क्या हो जाएगा? थर्टी का आंसर हो जाएगा जो उद्वैया नृत्य है, ये हो जाएगा गाढ़े प्रकृति वाला नृत्य है, ऑप्शन नंबर फोर। और उसके बाद स रसकीरा नृत्य, ये हो जाएगा तीव्र गति वाला नृत्य। और अद्रतिया या आधे रात में और भिनसरिया रात्रि के अवसान के बाद, यानी ऑप्शन नंबर बीस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, ठडिया नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि स्त्री प्रधान नृत्य है, ये सही नहीं है। तो ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का उत्तर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, लोजरी नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए और बी दोनों सत्य है, यानी कि इस नृत्य का प्रदर्शन स्त्री और पुरुष मिलकर झूमर के दौरान करते हैं, सही है। इसे लुक झुआ नृत्य भी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा उपरोक्त दोनों कथन सत्य हैं। डंडई धरा नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका आंसर हो जाएगा एक दो तीन तीनों सही है, यानी कि यह एक पुरुष प्रधान झूमर नृत्य है। इस नृत्य का प्रदर्शन मर्दाना झूमर के दौरान किया जाता है। इस नृत्य के दौरान एक दूसरे की कमर पकड़कर नृत्य किया जाता है। डी ऑप्शन उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। नेक्स्ट थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन की कठोरवा नृत्य के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? आंसर हो जाएगा थर्टी फोर का ऑप्शन ए और बी दोनों सही है, यानी कि यह नृत्य मुखौटा पहन कर किया जाता है, यह पुरुष प्रधान नृत्य है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, मुंडारी नृत्य के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? थर्टी फाइव का आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों सही है, यानी कि यह नृत्य मुंडा जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित है। यह नृत्य रंग और बिरंगी पोशाक पहनकर किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा, उपरोक्त दोनों कथन सत्य हैं। इनमें से कौन सा नृत्य जनजाति में प्रचलित है? थर्टी सिक्स का आंसर हो जाएगा गैंग और माघे नृत्य प्रचलित है, ऑप्शन नंबर सी। माघे नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? थर्टी सेवन का आंसर हो जाएगा ए बी सी तीनों सही है, यानी कि इस नृत्य में महिला और पुरुष दोनों भाग लेते हैं, सही है। यह नृत्य माघ पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है, ये भी सही है। और इस नृत्य के दौरान नर्तकों के बीच गाने बजाने वाले घिरे होते हैं, ये भी सही है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी कथन सत्य है। थर्टी एट नंबर है कि इनमें से कौन सा नृत्य संथाल जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित है? आंसर हो जाएगा लांगड़े, बाहा और डाहर नृत्य, ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। झारखंड के संथाल जनजाति में प्रचलित इन नृत्यों व उससे संबंधित विशेषताओं के बारे में सही मिलान कौन सा नहीं है, ये बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए है लांगड़े नृत्य किसी खुशी व उत्सव के समय मनाया जाता है, ये सही है। बाहा नृत्य, इस नृत्य में साल व महुआ के फूलों का प्रयोग किया जाता है, ये भी सही है। और डाहर में इस नृत्य का प्रदर्शन सड़क पर किया जाता है। सारे के सारे सही है, कोई भी गलत नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, सभी मिलान सही है। नेक्स्ट है बा नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? फोर्टी का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, या इस नृत्य में केवल स्त्रियां भाग लेती हैं, ये सही नहीं है, मतलब ए और बी सही है। ये इस नृत्य को हो जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित है बा नृत्य। इसके अलावा इस नृत्य का प्रदर्शन सरहुल के अवसर पर किया जाता है, ए और बी सही है, सी गलत है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41, इनमें से कौन सा नृत्य दशहरा के ठीक पूर्व पाँच दिनों हेतु आदिवासी पुरुष द्वारा किया जाता है? फोर्टी वन का आंसर है दसाई नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42, दसाई नृत्य के बारे में कौन सा कथन सत्य है? 42 का आंसर हो जाएगा ए बी सी तीनों सत्य है, यानी कि इस नृत्य के दौरान नर्तक के माथे पर मोर का पंख लगा होता है। इस नृत्य के दौरान वाद्य यंत्र के रूप में भुआंग का प्रयोग किया जाता है। इस नृत्य के दौरान थाली व घंटे का भी प्रयोग किया जाता है। डी ऑप्शन उपरोक्त सभी कथन सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 43, दसाई नृत्य के शुरू में प्रयुक्त शब्द हाय रे हाय सूचक है, तो ये किसका सूचक है? बंदी बनाए जाने के दुख का। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44, दंसाई नृत्य के अंत में प्रयुक्त शब्द देहेल देहेल प्रतीक किसका है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा विजयी का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45, झारखंड में प्रसिद्ध इनमें से किस नृत्य के दौरान पुरुष महिला का वेश धारण करके वाद्य यंत्र पर नृत्य करते हैं? आंसर हो जाएगा दसाई नृत्य। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 46, इनमें से कौन सा नृत्य संथाल जनजाति के पुरुषों द्वारा दशहरा के समय किया जाता है? आंसर हो जाएगा दंसाई नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47, इनमें से किस नृत्य के दौरान नर्तक लोगों के घर जाकर उनके आंगन में नृत्य करते हैं तथा अन्न ग्रहण करते हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दंसाई नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 48, इनमें से किस नृत्य का प्रदर्शन विवाह के समय किया जाता है? आंसर हो जाएगा डोमकच नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49, डोमकच नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बी सी तीनों सही है, यानी कि विवाह से पूर्व ही वर तथा कन्या के घर में रात्रि के समय आंगन में इस नृत्य का प्रदर्शन किया जाता है। यह सामान्यतः स्त्री प्रधान नृत्य है, ये भी सही है। नेक्स्ट इस नृत्य के दौरान परिवार के सदस्य के साथ साथ पड़ोस की महिलाएं भी भागीदार करती हैं, ये भी सही है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 50, जसपुरिया, असमिया तथा झुमटा इनमें से किस नृत्य के प्रकार हैं? 50 का आंसर हो जाएगा डोमकच नृत्य के प्रकार हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 51, हेरो नृत्य का प्रदर्शन किया जाता है। आंसर हो जाएगा धान की बुआई के बाद, ऑप्शन नंबर ए। घोड़ा नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? एक बावन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ए और बी दोनों, यानी कि इस नृत्य का आयोजन त्योहारों, मेलों, बारात व स्वागत के समय किया जाता है। इस नृत्य के दौरान नर्तक बांस के पहिए से बिना पैर के घोड़े की आकृति बनाकर नृत्य करते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 53, इनमें से कौन सा व्यक्ति घोड़ा नृत्य हेतु प्रसिद्ध रहे हैं? आंसर हो जाएगा Durganath Rai, C option. Next question number 54, Jarga नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? 54 का आंसर हो जाएगा ए बी सी तीनों सहित सत्य, यानी कि यह नृत्य महिलाओं द्वारा सामूहिक रूप से किया जाता है। इस नृत्य का प्रदर्शन माघ माह में किया जाता है। इस नृत्य में पद संचालन की विशेषता प्रमुख है। ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी कथन सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 55, आपको बताना है कि और जरगा नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है। तो देखिए, अगर सेशन आपको अच्छा लग रहा है तो एक एक लाइक कर दीजिए, थोड़ा सा रैपिड ज़रूर है लेकिन आप लाइक करना मत भूलिए, लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए ताकि मैक्सिमम लोगों के साथ ही वीडियो पहुंच पाए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। आपको बताना है इनमें से कौन सा सत्य है।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए बी सी तीनों सही है, यानी कि इस नृत्य का प्रदर्शन जरगा नृत्य के साथ किया जाता है, सही है। इस नृत्य में महिलाएं तीव्र गति से नृत्य करते हुए वर्गाकार घूमती है, ये भी सही है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा उपरोक्त सभी कथन सत्य है, यानी कि दोनों सत्य हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 56, इनमें से किस नृत्य का आयोजन पालतू पशुओं के लिए किया जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सोहराई नृत्य का। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 57, सोहराई नृत्य के दौरान महिलाओं द्वारा इनमें से कौन सा गीत गाया जाता है? चुमावड़ी गाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 58, अंगने नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? 58 का आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों सत्य है, यानी यह नृत्य मुख्य रूप से सदारों में प्रचलित है। यह विभिन्न पूजाओं के अवसर पर किया जाने वाला धार्मिक नृत्य है। ऑप्शन नंबर सी दोनों सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 59, चढ़नतरी, रस क्रीड़ा व थडिया इनमें से किस नृत्य के प्रमुख प्रकार हैं? आंसर हो जाएगा अंगने नृत्य के, option number C. Next question number sixty seven, sixty seven number question है, गुड़िया नृत्य में इसमें किस प्रकार के सर्वाधिक प्रचलित है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उरांव का। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 68, इनमें से कौन सा नृत्य बीजारोपण के पश्चात मौसमी परिवर्तन के परिणाम स्वरूप खेतों की धूल उड़ाने पर किया जाता है? 68 का आंसर है धूड़िया नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 69, काले नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? 69 का आंसर हो जाएगा ए बी सी तीनों, यानी कि ये एक महिला प्रधान नृत्य है। इस नृत्य में महिलाएं श्रृंगार से सजकर मुकुट पहनकर नृत्य करती हैं। इस नृत्य में राधा कृष्ण प्रेम प्रसंग की प्रमुखता होती है। ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी कथन सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 70, झारखंड में प्रसिद्ध इनमें से किस नृत्य को नाचनी खेलड़ी नाच के नाम से भी जाना जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कली नृत्य को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 71, दोहा नृत्य इनमें से किस जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित है? आंसर है ऑप्शन नंबर डी संथाल जनजाति में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 72, दोहरा नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? सही आंसर हो जाएगा option number A B C तीनों, यानी कि उपरोक्त सभी। इस नृत्य का आयोजन विवाह के अवसर पर किया जाता है, सही है। इस नृत्य का आयोजन वर तथा कन्या दोनों के घरों में किया जाता है। इस नृत्य को दराम दारू नृत्य भी कहा जाता है। तो डी ऑप्शन सारे कथन सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 73, दांगड़े नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? सही आंसर हो जाएगा ए बी सी तीनों सत्य है, यानी कि इस यह नृत्य मुख्य रूप से संथाल जनजाति में प्रचलित है। इस नृत्य का आयोजन सामूहिक शिकार के अवसर पर किया जाता है। इस नृत्य का प्रदर्शन जंगल में किया जाता है। उपरोक्त सभी कथन सत्य है, option number D. Next 74, Sakrat नृत्य इनमें से किस जनजाति में प्रमुखता से प्रचलित है? 74 का आंसर है संथाल जनजाति में। नेक्स्ट सकरात नृत्य का प्रदर्शन किस माह में किया जाता है? आंसर है पौष माह में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 76, झारखंड में प्रचलित इनमें से किस नृत्य के दौरान पाडू गीत गाया जाता है? आंसर हो जाएगा हल्का नृत्य, ऑप्शन नंबर बी।
Next question number 77, इनमें से किस नृत्य के दौरान सर्पाकार आकार में नृत्य किया जाता है? आंसर है डोयोर नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 78, इनमें से किस प्रसिद्ध नृत्य को जदीरा नृत्य के नाम से भी जाना जाता है? 78 का आंसर है डोडोंग नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 79, इनमें से किस नृत्य का प्रदर्शन बसंतोत्सव या होली के अवसर पर किया जाता है? आंसर है फगवा नृत्य का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 80, झारखंड में प्रसिद्ध इनमें से कौन सा नृत्य फगुआ और चैत के संधि काल का नृत्य है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फगुआ नृत्य। सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक करते जाइएगा, PDF टेलीग्राम में मिल जाएगा, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 81, इनमें से फगुआ नृत्य के किस प्रकार के दौरान दो दलों के बीच रागों में प्रश्नोत्तर चलता रहता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फगुआ पछारी। नेक्स्ट 82 नंबर क्वेश्चन, इनमें से फगुआ नृत्य के किस प्रकार के दौरान हर कड़ी पर राग को बदल दिया जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पंचरंगी फगुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 83, कसन नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए बी सी तीनों सही है। ऑप्शन नंबर डी यानी कि विभिन्न अवसरों पर कलश ले जाने के दौरान इस नृत्य का प्रदर्शन किया जाता सही है। यह स्त्री प्रधान नृत्य ये भी सही है। पुरुष इस नृत्य के दौरान केवल वाद्य यंत्र बजाते हैं, ये भी सही है। तो उपरोक्त सभी कथन सत्य है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 84, इनमें से कौन सा नृत्य चतुर तथा कर्मा नृत्य का मिश्रण है? 84 का आंसर हो जाएगा Buru, option number C. Next question number 85, इनमें से किस नृत्य को भक्तिया नृत्य के नाम से भी जाना जाता है? 85 का आंसर है मंडा नृत्य को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 86, मंडा नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? 86 का आंसर हो जाएगा यह एक महिला प्रधान नृत्य है, यह सत्य नहीं है, ऑप्शन नंबर ए यानी कि बी सी सही है, यानी कि यह नृत्य सात्विक भाव के साथ किया जाता है, सही है। यह नृत्य भगवान शिव को समर्पित है, ये भी सही है, लेकिन महिला प्रधान नृत्य है ये गलत है, option number A. Next question number 87, माठा नृत्य का प्रदर्शन इनमें से किस पर्व के अवसर पर किया जाता है? आंसर हो जाएगा सोहराई के अवसर पर, option number C. Next question number 88, Angrai नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? 88 का आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों सत्य है, यानी कि मुख्य रूप से महिला प्रधान नृत्य सही है। इस नृत्य का प्रदर्शन अधिकांशतः कर्मा तथा जीतिया के अवसर पर किया जाता है, दोनों कथन सत्य है, option number C. Next question number 89, इनमें से कौन सा नृत्य विजय के उत्साह के अवसर का प्रतीक है? 89 का आंसर हो जाएगा गेना नृत्य का प्रतीक है, option number B. Next question number 90, Jappi नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? सही आंसर हो जाएगा option number A B C तीनों, यानी कि इस नृत्य का प्रदर्शन स्त्री तथा पुरुषों दोनों द्वारा सामूहिक रूप से किया जाता है, सही है। इस नृत्य के दौरान महिलाएं और पुरुष गायकों के द्वारा गाये गए गीत के अंतिम कड़ी को गाती हैं, ये भी सही है। उसके बाद यह नृत्य शिकार की विजय होकर लौटने का प्रतीक है, ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 91, निम्न कथनों पर विचार करें। इस नृत्य का प्रदर्शन करम तथा जरगा के अखरा में होता है। दूसरा ऑप्शन है यह उपासना का नृत्य है। तीसरा ऑप्शन है यह महिला प्रधान नृत्य है। उपरोक्त कथनों का संबंध किस नृत्य से है? आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि चिंतित नृत्य से, option number B is correct one. Next question number 92, Baha नृत्य इनमें से किस जनजाति में मुख्य रूप से प्रचलित है? 92 का answer option number C Santhal जनजाति में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 93, इनमें से किस नृत्य में साल व महुआ के फूलों का प्रयोग किया जाता है? 93 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बाहा नृत्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 94, दोईसी का नृत्य प्रदर्शन किस महीने में किया जाता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अगहन महीने में दोईसी नृत्य का प्रदर्शन किया जाता है। नेक्स्ट है मोइटकोड नृत्य का प्रदर्शन, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विवाह के अवसर पर किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 96, बताना आपको कि हरिया नृत्य के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है। सही आंसर हो जाएगा option number A, B, C तीनों सत्य है, यानी कि यह नृत्य युवाओं द्वारा किया जाता है। इस नृत्य में पुरुषों के साथ महिलाएं भी भाग लेती हैं, सही है। इस नृत्य के दौरान नर्तक वृत्ताकार दौड़ते हुए नृत्य करते हैं, ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 97, इनमें से किस नृत्य का प्रदर्शन करम पर्व के बीत जाने के बाद किया जाता है? सही आंसर हो जाएगा तुस्गो नृत्य, ऑप्शन नंबर डी। इस तरीके से आज का सेशन हमने कंप्लीट कर लिया है 97 क्वेश्चन के साथ में। अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, have a nice day.
Subscribe कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए सबसे पहले अपडेट पाने के लिए।